तक आझ एक रेसेपी शेयर करने वाली हुँ मैं आपके साथ तो कोबी मसाला की रेसेपी शेयर करूंगी मैं तो चलो स्टाट करते हैं तो सबसे पहले मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट लिया है एक कटोरी में कटोरी में पहले मसाले का गोल बना दूंगी तो जिंजर गार्लिक पेस्ट के बाद अभी में डालूंगी आधा चमच हल्दी पाउडर और स्माद नुसार लाल मिर्ची पाउडर धनिया पाउडर नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंगी ले सकते हो तो इसको पानी डालके मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी पेस्ट जैसा बनाना है इसको तो यह हो गया अभी यह देखिए साइड में मैंने एक टमाटर और प्याज की पेस्ट बना ली है तो अभी मैं तेल के अंदर में राई डालूंगी राई को अच्छे से क्रैक होने के बाद में में डालूंगी आधा चमाट जीरा और हिंग डाला है मैंने हिंग तोड़ा ज्यादा डालना है क्योंकि हिंग का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है तो इस वज़े से मैंने पाउ चमाट जितना हिंग डाला है इसके बाद में डालूंगी टमाटर और प्याज की पेस इसको अभी ढखकन रखके में पकालूंगी ताकि वह तेल उलता है फिर इस वज़े से मैंने रखकन रखा है तो बस एक देड मिनिट बाद ये देखे पेस्ट अच्छे से हमारी बून चुकी है अब इसके अंदर में मसालिक का जो हमने पेस्ट बना के रखाता उसको में मिला दूंगी और इसको भी अच्छे से पकने देना है तो मैंने धकन रख दिया है अभी और जो भी हमने मसाले बनाया थे वो कटोरी को में अच्छे से पानी डालके खंगा लूंगी और मिक्सर के बरतन में से अच्छे से इसको ऐसे मिक्स करना है ताक कि जितना भी मसाला होता है वो वेस्ट ना हो इस वज़े से तो यह मैंने पानी निकाल दिया है और देख थे हैं कि हमारा मसाला पका है अब इसके अंदर में डालूंगी जो मैंने गोवी और आलू को पेने पहले से ही बॉइल करके थोड़ा फ्राय कर लिया था उसको डालूंगी और सौरे में दिखाने पाई ही वो तो इस वज़े से तो गोवी को अच्छे से मिला लेंगे मसाले में एक दो मिनित के लिए में इसी तरास इसको पकाऊंगी और अब उसके बाद में जो मसाला का पानी था उसको डाल दूंगी तो यह हो गया है तो अभी में दूसरे साइड वाले गैस पे इसको रख दूंगी पांच-दर्स मिनिट के लिए इसको पकाना है उनको देन अभी साइड में में दो चम्मच कसूरी मेथी को भूंद ले र पूदने से बहुत ही अच्छे से स्वाह दाता है इसको मैं भून दूंगी थोड़ा सा भूनना है तो दो तीन दिन से मैं शाम को ही व्लॉग डाल रही हूँ क्योंकि दिन को काम हुता है तो बिल्कुल भी टाइम ने मिलता है इस वज़े से शाम को आराम से वीडियो बना सकते हैं तो अभी में डिनर में क्या बना तो देखिए सबजी पक चुकी है इसके ओपर में ये कसू का सूरी मेथी से बहुत ही अच्छे से स्वाद आता है तो आज की रेसेपी कैसी लगे मुझे बताना तो देखिए अभी हजबन ने भी कॉंप्लिमेंट दे दिया है मुझे तो मिलते हैं मेरे ऐसे ही इंट्रेस्टिंग देसेपी के साथ तब तक के लिए बब बाई